Halo दोस्तों रितु किचन में आपका स्वागत है है आज हम मिक्स बैज बनाएंगे जसकी समागः इस पर कार है ये दो टिमाटर है जिनने हमने पीस लिया है ये अद्रग और लस्टन का पेस्ट है ये दो प्याज है इसमें हमने पांचे काजू डाले जिस हमने पीस लिया है ये एक कटोरी मटर है ये धाइसोग्राम पनीर है जिस हमने काट लिया है ये आदा फूल गोबी का है आदे से भ चमज हद्धी पाउडर है, एक चमज जीरा पाउडर है, दो चमज जनिया पाउडर है, एक चमज लाल मिस पाउडर है, या मुल्की क्रीम है, आप दूर्ट की क्रीम भी ले सकते हैं, कडाई हमारी गरम हो चुकियों, उसमें हमने 2 कर्शी सर्शो का तेल रखाए, वैज को फ् आलो को फ्राई करेंगे, अब सारी सब्जें डालेंगे, इसमें, इसमें हम मठर डालेंगे, मठर को फ्राई कर लेंगे, सब्जें हमारी फ्राई हो चुकिया, इसको पलेट में निकालेंगे, पनीर को भी फ्राई करेंगे, इसमें, पनीर भी हमारा फ्राई हो चुकिया, इसमें निकाल लेंगे, सारी सब्जें हमने फ्राई कर दिया है, पनीर भी फ्राई कर दिया है, सारी सब्जीं हुआ हो निकाल लिया हमें, इसमें प्याज डालेंगे, प्याज को भून दिया है, इसमें लख्षन और अद्वक का पेश डाले हैं, इसे भी भूनेंगा इसकी पराद, देखें, प्याज और लख्षन को भून दिया है, हमने, इसमें चमज मक्षन का डालेंगे, मसाला मिलाएंगे हम, मसालो को भून लिया हमने, दो मिनट, टमाटे डालेंगे इसमें, नमक डालेंगे, स्वाद अनुसा, दो चमज इसमें क्रीम डालेंगे, आप चाहें तो मलाई भी डाल सकते हैं, मिलाएंगे से अच्छी तरह, गरम मसाले डालेंगे इसमें, आदा चमज, पस्तूरी मेथी डालेंगे, मसाले को भूम दिया है, हमने अच्छी तरह, अब इसमें सब्जियां डालेंगे, सब्जी को चलाएंगे, इससे ताकि मसाला हमारा मिल जाए आपस में, मसाला हमने मिला दिया है, इसको 5 मिन धखके रखेंगे, इसमें आदी कटोरी पानी डालेंगे, अगर आप सूखी चाहते हैं, तो पानी मत डालना हमने आदी कटोरी डाला है, जिससे यह लट पट हो जाए, सब्जी को मिला लिया हमने पानी डाल के थोड़ा इसको डखके होगे, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दमाएं, तैंक है,